आज की इस वीडियो में हम क्वेश्चन करने जा रहे हैं। क्वेश्चन है Rohan's mother is 26 older than him. Question है कि जो रोहन रोहन की जो मम्मी है वो 26 इयर्स बड़ी है रोहन की, यानी कि रोहन अगर दो साल का है तो फिर रोहन की मम्मी 28 साल की है। दो रोहन की मम्मी में ऐड हो रहा है, यानी कि टू इयर्स ऐड हो रहा है। The product of their ages in years three years from now will be three sixty. अब अभी से तीन साल बाद जब उनकी एजेस को जब हम मल्टीप्लाई करते हैं तो फिर उसका मल्टीपल हमें दे रखा है three sixty. Find Rohan's present age, Rohan की हमें प्रेजेंट एज बताना है। चलिए क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। इसका जो सॉल्यूशन है वो इस तरीके से होगा। हम लेट कर लेते हैं एज ऑफ रोहन, वो उसको मान लेते हैं X, age of Rohan's mother हो जाएगा एक्स प्लस ट्वेंटी सिक्स। क्वेश्चन में बोला हुआ है after three years from now, यानी कि तीन साल बाद, तीन साल बाद जो एज ऑफ रोहन होगी, यानी कि रोहन की जो एज होगी वो होगी एक्स प्लस थ्री, और रोहन की मदर की एज होगी x plus twenty six plus three. अब इसको जब प्लस करेंगे ये आएगा एक्स प्लस ट्वेंटी नाइन। अब मैंने आपको बताया था कि इन दोनों का मल्टीपल हमें गिवन है थ्री सिक्सटी। अब इन दोनों को जब हम मल्टीप्लाई करेंगे इसके इक्वल टू में रख देंगे थ्री सिक्सटी। चलिए मल्टीप्लाई करते हैं, x square plus thirty two x plus eighty seven is equal to three sixty. अब जो हमारा क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनेगी वो ये बनेगी x square plus thirty two x minus two seven three is equal to zero. अब हमें इसमें मिडल टर्म ऐसे ब्रेक करनी है जो मल्टीपल हो minus two seventy three x square का और प्लस माइनस करने पे थर्टी टू एक्स आए। अब अगले आंसर की तरफ बढ़ते हैं और ये होगा x square plus thirty nine x minus seven x minus two seventy three is equal to zero. इन दोनों में से हम एक्स कॉमन लेंगे, ये बच जाएगा x plus thirty nine minus, इन दोनों में से जब हम सेवन कॉमन लेंगे ये बचेगा माइनस का सेवन कॉमन ले लिया, x plus thirty nine is equal to zero. अब ये आ गया x minus seven x plus thirty nine is equal to zero. यहाँ से एक्स की वैल्यू आ गई सेवन, यानी कि हमें प्रेजेंट एज रोहन की पता लग चुकी है, वो है सेवन ईयर्स। उम्मीद है आपको क्वेश्चन समझ आया होगा। क्वेश्चन समझ आया होगा तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर दोस्तों सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।